नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sports Fact में। मैं हूं अजय ठाकुर। CSK में आखिर हो क्या रहा है? CSK को लगातार झटके पर झटके मिल रहे हैं और पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं, महेंद्र सिंह धोनी का हाल भी कुछ ऐसा ही है। उदास है, परेशान है और विचार कर रहे हैं कि आखिर ये चल क्या रहा है। लगातार CSK के जो खिलाड़ी हैं वो चोटिल क्यों हो रहे हैं? पहले deepak chahar को लेकर सामने आई बातें, फिर उसके बाद ruturaj gaikwad रिस्ट इंजरी की वजह से बाहर हुए और अब एक और स्टार खिलाड़ी, स्टार क्या सुपरस्टार खिलाड़ी, और सुपरस्टार क्या बहुत बड़ा खिलाड़ी, मतलब सुपरस्टार से भी बड़ा खिलाड़ी। पूरी खबर आपको बताएंगे और न सिर्फ CSK को बल्कि इस खिलाड़ी के चोटिल होने की वजह से टीम इंडिया को भी तगड़ा झटका लग सकता है। बता दें आपको कि 4 मार्च से 8 मार्च को टीम इंडिया और श्रीलंका के बीच मोहाली में पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा। दो मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मैच खेला जाएगा श्रीलंका के खिलाफ। श्रीलंकाई टीम के लिए ये मैच ऐतिहासिक है क्योंकि ये उनके करियर का 300वां मैच है, यानी श्रीलंकाई टीम इतिहास रचने जा रही है। तो वहीं पर विराट कोहली के लिए भी ये मैच ऐतिहासिक होगा क्योंकि विराट कोहली अपने करियर का 100वां टेस्ट मैच खेलेंगे और ऐसा लग रहा है कि इस ऐतिहासिक मुकाबले में ravindra jadeja शायद शामिल ना हो प्लेइंग 11 में, भारतीय टीम की प्लेइंग 11 में शामिल ना हो, और ऐसा भी हो सकता है कि वो शायद CSK के लिए शुरुआती कुछ मुकाबलों में उपलब्ध ना हो। शायद CSK को लेकर अभी हम ये बातें शायद के तौर पर कह सकते हैं क्योंकि बात ही कुछ ऐसी है, इंजरी कुछ ऐसी हुई है और अभी कोई अपडेट हालांकि सामने नहीं आई है। बीसीसीआई की तरफ से कुछ कहा नहीं गया है, ravindra jadeja की तरफ से कुछ कहा नहीं गया है और कहा कप्तान रोहित शर्मा की तरफ से कुछ नहीं गया है। आपको बता दें कि नेट्स पर प्रैक्टिस के दौरान पहला टेस्ट मैच खेला जाना है 4 से 8 मार्च के बीच। मोहाली के मैदान में पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा और इस मैच के लिए प्रैक्टिस सेशन के दौरान जब ravindra jadeja नेट्स में प्रैक्टिस कर रहे थे, सामने गेंदबाजी कर रहे थे जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह की एक गेंद सीधे ravindra jadeja के सिर पर आ लगी और उसके बाद आ, कुछ देर के लिए प्रैक्टिस सेशन जो है वो थम गया। टीम के फिजियो आए, फिजियो ने चेक किया और उसके बाद ravindra jadeja ने बल्लेबाजी नहीं करी। जी हां, गौर करने वाली बात यह है कि ravindra jadeja ने इस इंजरी के बाद बल्लेबाजी नहीं करी। हालांकि वो गेंदबाजी करते हुए जरूर नजर आए, लेकिन बल्लेबाजी करते हुए बाद में ravindra jadeja को देखा नहीं गया। अभी हाल ही में हमने देखा कि धर्मशाला के मैदान पर श्रीलंका के खिलाफ जो टी ट्वेंटी सीरीज खेली गई, जो मैच खेला गया, उस मैच में भी, उस मैच के दौरान ईशान किशन जो है वो चोटिल हो गए थे। सिमिलर चोट उन्हें लगी थी। हालांकि उन्होंने बल्लेबाजी बाद में जरूर करी थी, लेकिन उसके बाद वो टी ट्वेंटी सीरीज से बाहर हो गए थे और अब कयास लगाए जा रहे हैं कि शायद ravindra jadeja के साथ भी ऐसा ही हो सकता है। ravindra jadeja को भी शायद कुछ जो है दिन आराम करने को रेकमेंड किया जा सकता है। और ऐसा अगर होता है तो भारतीय टीम के लिए निश्चित तौर पर ये खतरे की घंटी है। वही ravindra jadeja के करियर के ऊपर के लिहाज से भी देखें तो भी तो भी ये कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अभी चार महीने चार महीने लंबा वक्त होता है। इंजरी से वो जूझे थे, रिहैब कर रहे थे और अभी अभी तो उन्होंने टीम इंडिया में कदम रखा था और अब ऐसा लग रहा है कि शायद वो बाहर हो सकते हैं। और अगर उनकी इंजरी सीवियर है, हालांकि अभी कोई अपडेट नहीं है, लेकिन अगर उनकी इंजरी सीवियर है तो फिर शायद वो CSK के लिए भी शुरुआती कुछ मुकाबले मिस कर सकते हैं। तो जो शुरुआत में हमने एक बात कही थी कि CSK में ये हो क्या रहा है, महेंद्र सिंह धोनी परेशान है, हताश है, विचार करने पर मजबूर है कि भैया चल क्या रहा है। हालांकि अच्छी बात यह है कि शायद शायद ravindra jadeja फिट हो जाए। आ, हो सकता है वो पहला टेस्ट मैच मिस करे, हो सकता है ना भी करे, लेकिन अभी देखना दिलचस्प होगा कि कैसा आ, क्या कुछ बातें सामने निकल कर आती है, क्योंकि अभी कोई अपडेट नहीं है कि ravindra jadeja आ, की जो हेल्थ है वो कैसी है और क्या वो टेस्ट सीरीज में भारतीय टीम का हिस्सा होंगे, क्या वो CSK के लिए कुछ मैचेस मिस करेंगे या नहीं करेंगे। आपकी जो भी राय हो आप कमेंट के जरिए हमें जरूर बताइएगा और आप बताइएगा कि CSK में आपके हिसाब से क्या चल रहा है। पहले रवि पहले suresh raina को लेकर बहुत सारी आलोचनाएं झेलनी पड़ी टीम को, उसके बाद deepak chahar हैमस्ट्रिंग इंजरी का शिकार हुए, उसके बाद ruturaj gaikwad रिस्ट इंजरी का शिकार हुए, उससे पहले राजवर्धन हंगरगेकर का एज फ्रॉड को लेकर जो मामला सामने आया, तमाम चीजें जो है वो CSK के इर्द गिर्द अच्छी नहीं हो रही है। और अब ऐसा लग रहा है कि CSK के जो खिलाड़ी है उन्हें संभल कर रहने की जरूरत है, क्योंकि CSK के खिलाड़ी लगातार चोटिल हो रहे हैं। लगातार सोशल मीडिया पर लोग ये सवाल कर रहे हैं कि CSK के खिलाड़ी जो है वो अनफॉर्चुनेट है, इस वक्त उनके साथ कुछ ठीक चल नहीं रहा है। आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं और ऐसे ही अपडेटेड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Sports Fact.